प्रिय छात्रों नमस्कार, निवास क्लासेज में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो में हम आपको prashnawali 12.3 का प्रश्न संख्या 1 से बताएंगे। तो जैसा कि प्रश्न संख्या 1 में दिया गया है, आप तीन संख्याओं 7, 10 और 12 से संख्याओं वाले चर नहीं जितने व्यंजक बना सकते हैं बनाइए। ठीक है, यहाँ बताया गया है चर राशि को प्रयोग नहीं करना जिसमें ए बी सी लगा हो। ठीक है, बस आपको जितना इन संख्याओं से जितना बना सकते हैं इतना बनाना है। ठीक है, जैसा कि यहाँ दिया गया है। आगे एक संख्या एक से अधिक बार प्रयोग नहीं करना, यानी कि 7, 10 और 12 के अलावा दोबारा प्रयोग नहीं करना है उपयोग करने के बाद में। ठीक है, उसके बाद केवल योग व्याकलन यानी कि घटाना और गुणन संक्रियाओं का ही प्रयोग करें, उदाहरणार्थ में यहाँ दिया गया है। ठीक है, तो चलिए इसकी मदद से हम आपको हल करके बताते हैं कि इस प्रश्न का उत्तर कैसे देना है। तो जैसा कि हम आपको समझाने के एक रफ पेज लिए हैं, ठीक है, अब आपको इस उदाहरणार्थ की सहायता से हम आपको बताते हैं कि इसको कैसे हल करना है। जैसे कि यहाँ लिखा है 10 प्लस 7 माइनस 12, ठीक है, तो अब आपको यहाँ एक ही संख्या को प्रयोग करना है, बार बार प्रयोग नहीं करना है। ठीक है, एक ही बार प्रयोग करना है प्रश्न के अकॉर्डिंग। तो मान लीजिए कि यहाँ पे लिखा हुआ है 10, ठीक है, तो आपको लिखना है 10 प्लस 7 है, तो यहाँ लिखना है 7 फिर माइनस में 12। ठीक है, ये आपको बुक में पहले उदाहरण दिया गया है। ठीक है, तो इसके अलावा अब अलग से लिखना है, जैसे कि इसको लिख सकते हैं कैसे, 10 प्लस 7, ठीक है, ब्रैकेट में इसको लिखना है, उसके बाद ये माइनस का है तो ये प्लस हो जाएगा 12। ठीक है, एक ये हो गया। अग-, अगला आप इस तरह से इसको लिख सकते हैं, जैसा कि 10 माइनस 7 ब्रैकेट, ठीक है, माइनस 12, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ बताया गया है व्याकलन के लिए, तो प्लस के लिए हो गया। ठीक है, तो व्याकलन के लिए घटाव के लिए यहाँ हो जाएगा 10 माइनस 7, ठीक है, उसके बाद माइनस में 12, आप इसे ऐसे भी लिख सकते हैं। ठीक है, और गुणन के लिए हो जाएगा 10 गुना 7, ठीक है, ब्रैकेट प्लस में 12। ठीक है, तो आप यहाँ देख सकते हैं 10 7 12 की सहायता से यहाँ इस तरह से बनाया रहा, जा रहा है। ठीक है, तो आपको इसी की सहायता से आपको और भी हल करना है। तो आपको इसी प्रकार से और भी उदाहरण को लिख लेना है, जैसा कि यहाँ पे हम लिख रखे हैं। ठीक है, तो आप यहाँ देख सकते हैं किस तरह से लिखा गया है, कोई भी संख्या डबल बार रिपीट नहीं किया गया है, सभी अलग-अलग प्रकार से लिखा गया है। तो आपको इसी प्रकार से लिख लेना है जैसा कि यहाँ पे हम आपको समझाए हैं। ठीक है, तो आप इस तरह से लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न संख्या 2 में है, निम्नलिखित में से कौन से केवल संख्याओं वाले व्यंजक है। इसका अर्थ ये हुआ कि बस इसमें सिर्फ संख्या वाला होना चाहिए, चर राशि नहीं होनी चाहिए। तो जैसा कि प्रश्न ए में दिया गया है, तो प्रश्न संख्या 2 में है, निम्नलिखित में से कौन से केवल संख्याओं वाले व्यंजक है। टोटल यहाँ देख रहे हैं कि ए से लेकर एफ तक का प्रश्न दिया गया, जिसमें से प्रश्न में बताया गया कि केवल संख्याओं वाले व्यंजक को ही चुनना है। ठीक है, तो जैसा कि ए में देख सकते हैं एक्स प्लस पाँच, जहाँ की एक्स क्या है, ये चर राशि, ये नहीं होगा। बी में आप यहाँ देख सकते हैं दस गुना नौ माइनस सात है, जो कि इसमें एक भी चर राशि नहीं है, ये केवल सिर्फ संख्या वाला व्यंजक है। तो प्रश्न के अकॉर्डिंग बी नंबर आंसर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद सी नंबर में देख रहे हैं यहाँ पे जेड और वाई है, यहाँ भी चर राशि है इसलिए नहीं होगा।
डी में भी वाई लगा हुआ है, नहीं होगा, और ई में भी नहीं, और इसी तरह से यहाँ भी नहीं होगा। तो प्रश्न के अकॉर्डिंग मात्र इसमें बी ही है जो संख्याओं वाला व्यंजक है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। तो आप आंसर में लिखिएगा केवल बी। प्रश्न संख्या तीन में है, निम्न व्यंजकों को बनाने में प्रयुक्त संक्रियाओं, जैसे कि यहाँ ब्रैकेट में दिया गया है योग, व्याकलन, गुणन, विभाजन, ठीक है, को देखिए और बताइए कि ये व्यंजक किस प्रकार बनाया गया है। जैसा कि प्रश्न ए से लेकर आई तक में दिया गया है। यहाँ देख रहे हैं x प्लस नौ है, बस आपको यही पहचानना है कि इसमें किस क्रिया का उपयोग किया गया है, जैसा कि ब्रैकेट में दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ आप देख रहे हैं x प्लस नौ है, तो प्लस का यहाँ अर्थ होता है योग, ठीक है। तो पहला केस क्या हो जाएगा, योग। बी नंबर में है x माइनस नौ, तो यहाँ पे हो रहा है व्याकलन, मतलब इसका मतलब होता है घटाव, ठीक है। तो बी का आंसर हो जाएगा व्याकलन। और सी का तेरह बाई, मतलब तेरह में गुना बाई हो रहा है, ठीक है। आप इस तरह से इसको समझ सकते हैं, जैसा कि कैसे ये गुना हो रहा है, तेरह है तो तेरह गुना और ये बाई, ठीक है। जब इसको गुना कीजिएगा तो ये आ जाएगा यहाँ पे तेरह बाई, तो यहाँ आप देख सकते हैं। तो इसी तरह से ये क्या है, तेरह बाई, मतलब इसमें गुना हो रहा है, ठीक है। तो सी में हो जाएगा गुणन, ठीक है। उसके बाद डी नंबर में देख रहे हैं बाई बटा तेरह, बटा का अर्थ होता है भागा, ठीक है। तो भागा के लिए यहाँ दिया गया है विभाजन, मतलब ये हो रहा है विभाजन हो रहा है, ठीक है। ई नंबर में है दो बाई प्लस पंद्रह, मतलब पहले यहाँ पे तो गुना हो रहा है, फिर बाद में जोड़ हो रहा है, तो ये हो जाएगा गुणन और योग, ठीक है। आपको लिखना है पहले क्या, गुणन, ठीक है, गुणन और यहाँ पे योग हो जाएगा। तो इसी तरह से इस सभी को आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो चलिए हम आपको पहले इसका आंसर लिख देते हैं, उसके बाद आपको समझा देते हैं। तो आपको इसी प्रकार से सभी का आंसर लिख लेना है, ठीक है। तो A B C D E आप यहाँ तक आंसर मिला सकते हैं और नोट कर सकते हैं, ठीक है। आगे एफ जी एच आई का भी हम यहाँ पे आंसर लिख लिए हैं, ठीक है। तो चलिए पहले आप इन सभी को पहले समझ लें। जैसा कि प्रश्न एफ में दिया गया है टू एफ माइनस पंद्रह, ठीक है। तो हमने वहाँ पे आंसर में लिख रखा था गुणन और घटाव, ठीक है। घटाव के लिए यहाँ पे व्यकलन का उपयोग किया गया था। तो देख रहे हैं कि दो बाई गुना में है माइनस में पंद्रह, इसलिए यहाँ पे लिख दिए तो वहाँ पे आंसर में गुणन और व्याकलन, ठीक है। जी में है सात पी, यहाँ पे केवल गुना में है, इसलिए इसका गुणन हो जाएगा। एच नंबर में देख रहे हैं माइनस सात पी, जो कि पहले गुना है फिर बाद में यो, योग हुआ, यानी कि जोड़ा गया। तो आपको लिखना है गुणन एवं योग, ठीक है। उसके बाद आई नंबर में माइनस सात पी, यहाँ भी पहले गुना है उसके बाद घटाव है, तो आपको लिखना है गुणन और व्याकलन, ठीक है। तो इस तरह से वहाँ पे लिखा गया है, पुनः आप यहाँ देख सकते हैं। तो सभी का आंसर यहाँ पे आप देख सकते हैं पुनः, ठीक है। अब इसी तरह से प्रश्न संख्या चार को हल करेंगे। आप चाहें तो इन सभी का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
तो नेक्स्ट प्रश्न संख्या चार में है, निम्नलिखित स्थितियों के लिए व्यंजक दीजिए, ठीक है। जैसा कि प्रश्न ए और एस तक में दिया गया है, तो प्रश्न ए में है ए में पाँच जोड़ना, ठीक है। अब आपको इसको क्या करना है, स्थिति को व्यंजक रूप में देना है, ठीक है। तो कैसे लिखें, तो जैसा कि प्रश्न ए में देख रहे हैं, ए में पाँच जोड़ बोला गया है, तो बस आपको लिखना है ए प्लस में पाँच को जोड़ देना है इस तरीका से, ठीक है। आपको इस तरह से लिखना है। यहाँ बी में है ए में पाँच घटाना, ठीक है। तो बस आपको क्या करना है, ए में पाँच घटा दीजिए, इस तरह से बस आपको सभी में लिखना है, ठीक है। और उसके बाद सी नंबर दिया गया ए को पाँच से गुना करना, ठीक है। तो ए को पाँच से गुना करने का है, ठीक है। तो पहले अचर राशि होता है, उसके बाद बाद में चर राशि, इसको जब गुना कीजिएगा तो पाँच ए, ठीक है, इस तरीका से ये लिखाएगा। तो बाकी सभी प्रश्न को आपको इसी तरह से लिखना है इस फॉर्म में, जैसा कि आप यहाँ पूरा देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम आपको इन सभी को पहले लिख के बताते हैं इसको कैसे हल करना है, ठीक है। तो आप इस प्रकार से जैसा कि प्रश्न में दिया गया था, आपको इसी तरह से सब में नोट करके लिख देना है कॉपी में, ठीक है। तो प्रश्न को आप तो पहले ही देख चुके हैं, ठीक है, और समझ गए हैं, तो आपको इसी प्रकार से इसका आंसर लिखना है, ठीक है। तो आगे प्रश्न संख्या पाँच को हल करेंगे। प्रश्न संख्या पाँच में है निम्नलिखित स्थितियों के लिए व्यंजक दीजिए, ठीक है। ये प्रश्न जैसा चार में था वैसा ही पाँच में दिया गया है, ठीक है। तो जिस तरह से प्रश्न चार को हल किए उसी तरह से प्रश्न संख्या पाँच को भी हल करना। तो प्रश्न ए में दिया गया है एम के सात गुना में छः जोड़ना। दोस्तों यहाँ पहले गुना दिया गया है, बाद में जोड़ने कहा गया है, तो आपको इसी तरह से व्यंजक लिखना है, ठीक है। तो हम आपको यही बता देते हैं, पहले एम के सात गुना, ठीक है। तो पहले आपको क्या करना है, एम में गुना सात करना है, ठीक है। उसके बाद छः जोड़ना, तो बस आपको छः को जोड़ देना है। अब आपको इस तरह से इसको लिखना है सात एम, ठीक है, अब प्लस छः, इस तरह से आपको लिखना है राइट आंसर के रूप में, ठीक है। यहाँ पे है दो ए में तेरह जोड़ना, तो बस आपको यहाँ लिख देना है दो ए में क्या कर रहा है, सोल तेरह यहाँ पे है, सॉरी दोस्तों तेरह है, तो बस आपको यहाँ तेरह को जोड़ देना है, ठीक है। उसके बाद सी में है x का माइनस पाँच से गुना करना, तो बस आपको x में गुना पाँच से कीजिएगा तो माइनस में पाँच एक्स आ जाएगा, ठीक है। तो प्रश्न डी में है x को माइनस पाँच से गुना करके परिणाम में दस जोड़ना, ठीक है। और इसमें जो गुना करके जो आंसर आएगा उसमें दस जोड़ना है, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस पाँच एक्स, ठीक है। उसके बाद प्लस दस जोड़ने कहा गया है तो दस को जोड़ देना है इस तरीका से, ठीक है। प्रश्न ई में है x को पाँच से गुना करके परिणाम में पंद्रह घटाना, तो यहाँ भी आपको गुना करना है तो पाँच एक्स यहाँ घटाने बोला गया है तो बस पंद्रह क्या कर दीजिए, घटा दीजिए इस प्रकार से, ठीक है।
नेक्स्ट एफ नंबर में है बाई को माइनस पाँच से गुना करके परिणाम को अठारह जोड़ना। तो यहाँ भी गुना कीजिएगा, पाँच गुना बाई तो माइनस में पाँच बाई, ठीक है, और माइनस कहा गया है, सॉरी दोस्तों यहाँ पे प्लस जोड़ना अठारह कहा गया है तो प्लस में अठारह हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इस तरह से लिख देना है। तो आशा करता हूँ कि आप ये प्रश्न अच्छी प्रकार से समझ गए हैं। इसी प्रकार से प्रश्न संख्या छः को हल करेंगे। तो प्रश्न छः के ए में है के और नो का प्रयोग करके अलग अलग व्यंजक बनाइए। प्रत्येक व्यंजक में दोनों एक एक बार होनी चाहिए, मतलब ये दोनों का प्रयोग करके आपको व्यंजक ज्ञात करना और साथ ही एक ही बार प्रयोग होना चाहिए, ठीक है, अलग अलग रूप हल करने के बाद, साथ ही दो सेम संख्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों प्रश्न के अकॉर्डिंग अब आपको यहाँ पे हल करके बताते हैं, जैसा कि प्रश्न में दिया गया है, ठीक है। तो के आर नौ यहाँ पे दिया गया है प्रश्न में, ठीक है। तो पहले तो आप यहाँ पे योग निकालिए के प्लस नौ, एक विधि आप इस तरह से बना सकते हैं, ठीक है। दूसरा इसको माइनस में भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, या इसको ऐसे भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। ये विधि हो गया, क्योंकि यही देखना है कि आप ये सेम नहीं मिल रहा है, ठीक है। तो आपको इसी तरह से लिखना है, या इसको ऐसे भी आप गुना के रूप में भी लिख सकते हैं, जैसे कि नौ एम, ठीक है। तो यहाँ पे दो के प्रश्न में बोला गया है के और नौ के रूप में ही लिखना है, ठीक है। तो आप इसको गुना के रूप में लिखिएगा तो नौ के, ठीक है, इस तरह से भी, या इसको भाग के रूप में अगर लिखना है तो के भागा नौ, ठीक है, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, या इसको के बटा नौ आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैं आशा करता हूं कि आप ये प्रश्न अच्छी प्रकार से समझ गए। अब छः का ए हो गया, साथ ही अब इसको बी को हल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ बी पहले लिख लेते हैं, ठीक है। तो बी में दिया गया है, तो जैसा कि प्रश्न बी में है एम, ठीक है, पाँच और सात का प्रयोग करके व्यंजक बनाइए, ठीक है, यानी एम का प्रयोग करना है पाँच और सात में, ठीक है। प्रत्येक व्यंजक में एम अवश्य होनी चाहिए, मतलब जो व्यंजक आप ज्ञात कीजिएगा पाँच और सात के मिलान से, ठीक है, उसमें एम होनी चाहिए, ठीक है। हर व्यंजक केवल दो अलग अलग संख्या संक्रियाओं का प्रयोग करें। ये प्रश्न आप समझ गए। चलिए इसको लिख कर बताते हैं इसको कैसे हल करना है। तो दोस्तों प्रश्न के अकॉर्डिंग पहले हम यहाँ पे लिख लेते हैं प्रश्न को, ठीक है, एम और पाँच और सात, ठीक है। अब इसकी मदद से व्यंजक ज्ञात करना है और सभी व्यंजकों में एम अवश्य होनी चाहिए, ठीक है। तो इसके अनुसार से पहला व्यंजक हो जाएगा पाँच एम, ठीक है, इस तरह से गुना के रूप में, और यहाँ प्लस सात भी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरा व्यंजक हो जाएगा इसी में, क्योंकि हमें प्रश्न में बताया गया है सभी व्यंजक में एम होनी चाहिए, तो एक बार प्लस हुआ है तो एक बार इसको माइनस का ज्ञात आप कर सकते हैं इस तरीका से, ठीक है। उसके बाद तीसरा व्यंजक इस प्रकार से आप ज्ञात कर सकते हैं, जैसा कि यहाँ पाँच एम, ठीक है, तो या इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं सात एम, ठीक है, और माइनस में पाँच, इसको ऐसे तो लिख सकते हैं। चौथा व्यंजक इस प्रकार से हो जाएगा, यहाँ सात एम है तो सात एम लिखेंगे, ठीक है, और ये माइनस का है तो ये प्लस का पाँच, ठीक है, इस प्रकार से भी आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। आगे पांचवा व्यंजक इस प्रकार से इसको लिख सकते हैं, जैसा कि हो जाएगा यहाँ पे एम बटा पाँच भागा के रूप में, ठीक है, और प्लस में प्रश्न बोला गया सात भी, तो बस आपको यहाँ प्लस सात कर सकते हैं इस प्रकार से। अगला व्यंजक आप इसको ऐसे भी ज्ञात कर सकते हैं एम बटा पाँच, ठीक है, ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा सात। तो आप इस प्रकार से सभी व्यंजक को आप ज्ञात कर सकते हैं, आपकी जितनी मर्जी है प्रश्न के अकॉर्डिंग आप ज्ञात कर सकते हैं। सभी व्यंजक में एम अवश्य होनी चाहिए, ठीक है, पाँच और सात के सहयोग से। आप इसको पाँच और सात के अलावा छः, आठ, नौ इन सभी से मान नहीं ज्ञात कर लीजिएगा, नहीं तो गलत हो जाएगा, क्योंकि प्रश्न में बताया गया है एम पाँच और सात का ही हिंट से आपको क्या करना है, ज्ञात करना है सभी व्यंजक। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि पाँच और सात के अलावा यहाँ पे कोई भी संख्या इस्तेमाल नहीं की गई है, ठीक है, और भी व्यंजक निकलेगा, ठीक है, तो और भी आप इसको निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये तो आप समझ गए। तो मैं आशा करता हूँ कि ये प्रश्न आप अच्छी प्रकार से समझ गए। साथ ही prashnawali 12.3 का प्रश्न संख्या एक से लेकर छः तक का सभी प्रश्न अच्छी प्रकार से समझ गए हैं। तो आप चाहें तो ये प्रश्न का आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। धन्यवाद।